सर जॉब करूँ कि अपना आप कुछ करूँ? एज ऑफ 22 पे बहुत लोग मुझसे ये क्वेश्चन पूछते हैं और मेरे पास इसका कोई क्लियर कट जवाब नहीं होता, because इसका कोई क्लियर कट जवाब है ही नहीं। एक टिपिकल I am Ahmedabad की भाषा में इसका आंसर है it depends. It depends कि आपको लाइफ में क्या चाहिए, कितना फास्ट चाहिए और क्यों चाहिए, एंड आप कितने टैलेंटेड हो। The idea of life is to align your capability with the market. ठीक है, आप हज़ार वाट के बल्ब हो और आप एक छोटे से गोडाउन में लग जाते हो जहाँ पे सौ वाट के बल्ब से ही काम चल जाता। आप वहाँ जाके बहुत रोशनी पैदा कर रहे हो। सिस्टम बोलता है कि भैया मेरे को तो चाहिए ही नहीं हज़ार वाट की लाइटिंग, तुम तो मेरे लिए बिजली का बिल बढ़ा रहे हो और मेरे को तो इतनी ब्राइटनेस चाहिए ही नहीं थी। आप केपेबल हो हज़ार वाट का लाइटिंग करने का, but you chose to be part of a system which only wanted hundred watts of lighting. तो गलती आपकी है कि मार्केट की है? ऑब्वियसली आपकी है। हेंस बहुत सारे रैंक होल्डर्स होते हैं जो मुझे कहते हैं कि सर अब मुझे क्या करना चाहिए। मैं बोलता हूँ भैया यही एक मौका है, रैंक आया है, इसी टर्म पे अगर इनकैश नहीं कर गया तो पता चला कि टूटीकॉरन में जाके किसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में अकाउंट्स पेबल अकाउंट्स रिसीवेबल की प्रोफाइल में लग गए और फिर सिस्टम को कोई मतलब नहीं है कि आप रैंक होल्डर हो कि आप टॉप नॉच बी स्कूल से एम बी ए के हो। सिस्टम आपको सबके साथ इक्वली ट्रीट करेगा and you will end up cross subsidising someone else. Because जो टिपिकल सोशल लोफिंग थ्योरी होता है, जब जहाँ रिवॉर्ड्स कलेक्टिव होते हैं, group as a concept is more important, individual flair का उतना रेलेवेंस नहीं होता। आप आउटलेयर हैं तो आप वहाँ से निकल जाइए, वहाँ का हिस्सा बनोगे तो आपको फ्रस्ट्रेशन ही होगा, फिर आपको लगे मैं दूसरों से अच्छा हूँ, मेरे को हायर रिवॉर्ड क्यों नहीं मिल रहा। सिस्टम आपको बोलता है आपकी इतनी अच्छीपन की मुझे ज़रूरत ही नहीं है। सो फ्रॉम that perspective आप अपना करना चाहोगे, अपना करना चाहोगे तो भैया उसमें रिस्क है कि मंथ के एंड पे फिक्स्ड पेचेक नहीं आएगा। पेचेक आता तो शादी हो जाती, शादी हो जाती फिर बीवी बच्चे घर, फिर म्यूचुअल फंड की एस I P start कर देते, होम का भी ई एम आई चल रहा है, म्यूचुअल फंड एस I P भी चल रहा है, इक्का आधा स्टॉक मार्केट पे भी इन्वेस्ट कर रहे थे। जब तक रिटायरमेंट होती तो P P F, P F, N P S का ट्रायंगल बन गया, एक लंबा किटी आ गया है हाथ में, लाइफ सेट एंड सॉर्टेड है, ऐसा लोगों को लगता है। बट कहीं ना कहीं अगर आप अपना वन थाउजेंड what का जो कैपेबिलिटी है वो प्रकाश आप फैला नहीं पा रहे, you are not being part of Eden Garden and you end up being part of that small godown, आप कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेट हो जाओगे in spite of having that P P F and P F and N P S. Easier said than done. Entrepreneurship में बहुत रिस्क है, बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग है, रिजेक्शन है, लोग पैसा नहीं देंगे, लोग धंधा नहीं देंगे, बहुत हाई कंपटीशन है। इंडिया में सौ रुपये का काम लोग दस रुपये में करने को तैयार है। सो प्रैक्टिकल चैलेंजेस रहेंगे, but end of the day आपको ये डिसाइड करना है कि मुझे उबर पूल में ट्रैवल करना है कि उबर में ट्रैवल करना है। अगर आप पॉइंट ए से पॉइंट बी में जा रहे हैं, उबर आपको तीन सौ रुपये में लेके जाएगा, आप फुल फ्लेजेड एक्सक्लूसिव राइड करोगे। उबर पूल आपको हो सकता है एक सौ बीस में लेके जाए, तो उबर पूल आपको सस्ता लगेगा। बट उबर पूल में बहुत बार ऐसा होगा कि तकदीर साथ नहीं देगा, एक ना कोई इडियट, एक क्लासिक मोरॉन आपका को पैसेंजर बन जाएगा, जिसके वजह से पूरा रूट घूमना पड़ेगा, वो लेट पहुंचेगा, फिर बैठेगा, पूरा रास्ता आपको इरिटेट करेगा, फिर जहाँ पहुंचेगा बोलेगा पतली सी गली में मुझे अंदर घुसा, मैंने तो पूरा पैसा दिया है, और आप माथा पटक लेंगे कि यार मैं किसके साथ को पैसेंजर बन गया। तो इससे अच्छा तो महंगा सौदा पड़ गया, जो सस्ता लग रहा था वो एक्चुअली महंगा पड़ गया मेरे लिए। I ended up wasting my time, because सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए हमारा टाइम ही है ना, टाइम खत्म तो everything is over. So from that perspective कि Job Versus Entrepreneurship का आंसर बहुत ईजी नहीं है। जॉब में भी लोग ग्रो करते हैं, बट जॉब में ग्रो करने के लिए दो चीज़ होना चाहिए। आप हज़ार वाट के बल्ब हो तो या तो कोई गॉड फादर आपको मिले जो आपको समझे और आइडेंटिफाई कर ले कि भैया ये बंदे में स्पार्क है, टान लो इसको ऊपर, कॉर्पोरेट हेडक्वार्टर्स में ले जाओ, चेयरमैन का एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट बन जाओ और धीरे धीरे आप इंटरनेशनल पोस्टिंग होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल टाटा ग्रुप में आप टाटा एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के पार्ट बन जाते हो, आदित्य बिरला ग्रुप में आप एफ एल पी के हिस्सा बन जाते हो, एक premier F M C G company join कर लेते हो। आप ऐसी जगह घुस जाते हो जहाँ पे एरा गैरो अर्जू फर्जू लोग घुस ही नहीं सकता। आप management consulting, private equity, investment banking की जो निश फील्ड्स है वहाँ ज्वाइन करते हो, ऑब्वियसली आप ग्रो करोगे, right. Golden stroke of luck है, कंपनी को आपकी ज़रूरत थी, आप वहाँ पहुँच गए, ग्रो कर गए। आप स्टार्टअप था, सडनली आप एक नॉर्मल बंदे के जैसे कंपनी में ज्वाइन किए थे, स्टार्टअप ने पचास मिलियन डॉलर की फंडिंग ले ली, उसको फ्लिपकार्ट ने अक्वायर कर लिया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आप वहाँ पे बहुत बड़े बंदे बन गए। तकदीर तो तकदीर है ही भाई। तो या तो गॉडफादर मिले, वो ऐसा इंसान जो समझे कि भैया ये चंद्रगुप्त है, मैं चाणक्य बन के इसको उठा दूंगा, या तकदीर का साथ है भैया, बॉस अचानक, बॉस का निधन हो गया, बॉस कोविड में चलते रहे, जगह थी आपको मिल गया, बॉस अचानक रिज़ाइन कर गए, कंपनी को अचानक एक जगह पोजीशन थी एटलांटा में, कोई नहीं मिल रहा था, आपको भेज दिया गया, आप वहाँ पे शाइन कर गए, विजिबिलिटी मिल गई। सो जॉब की वो कहानी है, एंटरप्रेन्योरशिप की खुद की, but entrepreneurship is like an Uber, risk भी मेरा, रिवॉर्ड भी मेरा, मेहनत करूंगा मेरी है, घर में सो जाऊंगा तो नुकसान भी मेरा है, पूरी रात खटूंगा तो वो भी पैसा मेरा है। So from that perspective it gives you greater control over your life and therefore I will strongly recommend कि अगर given a choice between job and entrepreneurship, you should choose entrepreneurship. अगर आपके अंदर दो तीन साल का रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी है तो you will surely shine in that. So shining is definitely there, risk है, रिवॉर्ड हो सकता है ना मिले, बट देखिए जॉब तो फिर अल्टीमेटली आपको कभी भी मिल ही जाएगा ना। तो ऐसा तो कुछ है नहीं कि जॉब वर्ल्ड में तो लाखों हज़ारों करोड़ है लोग हैं जो जॉब कर रहे हैं। तो ग्रेट रेजिग्नेशन का पीरियड चल रहा है, जिसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। लोग छोड़ रहे हैं जॉब, उनको लग रहा है जॉब नहीं करना है यार, कोविड के बाद क्या करना है, घर में रहना है, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करो, उतनी ज़रूरतें ही नहीं है कि हम उसके पीछे भागें जॉब के। तो डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस को बताइएगा इस चैनल पे आएँ, यहाँ पे बहुत सारा कंटेंट आपको मिलता है जो प्रोबेबली आपको अच्छा लगता है, इसीलिए आप बार बार यहाँ आते हैं। यूट्यूब बाबा को बताइए कि भैया एल्गोरिदम से सबको सजेस्ट करें। Thank you, bye.